Hello everyone and once again welcome to Umar Tazkeer YouTube channel, myself Umar Tazkeer. Guys Facebook ad series के इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं अबाउट Facebook ads checklist, या आप इसको फेसबुक कैंपेन चेकलिस्ट भी बोल सकते हैं, आप इसको एक गाइड भी बोल सकते हैं, क्योंकि इस पर्टिकुलर चेकलिस्ट के अंदर मैं आपसे कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को डिस्कस करने वाला हूं जिन पे आपको ध्यान देना जरूरी है अगर आप किसी भी बिजनेस के लिए कोई कैंपेन जो है वो स्टार्ट करने जा रहे हैं Facebook Ads के ऊपर। तो जो फंडामेंटल मिस्टेक्स होती हैं वो आपसे ना हो, जो बेसिक गलतियां होती कि भाई ये तो नहीं होनी चाहिए थी एक फेसबुक एड चलाने वाले बंदे से, वो गलतियां आपसे ना हो, उन सारी चीज़ों को ध्यान में रखकर ये जो पर्टिकुलर चेकलिस्ट है ये बनाई गई है। तो ये आपके फंडामेंटल्स को काफ़ी स्ट्रॉन्ग कर देगी और जब कभी भी आप कोई नया कैंपेन सेटअप करने जाएं या किसी बिजनेस के लिए अगर आप नए कैंपेन की प्लानिंग भी करने जा रहे हैं तो आप मेक श्योर करें कि इन पॉइंट्स को आप कंसीडर जरूर करें। तो चलिए एक एक करके हम लोग देखते हैं कि यहाँ पर कौन-कौन से पॉइंट्स हैं और उनकी क्या इंपॉर्टेंस है। तो गाइस यहाँ पर मेरे पास लगभग आप देख सकते हो चार पॉइंट्स जो है मेजर पॉइंट्स हैं, और इसके बाद इसके अंदर भी मेरे पास कुछ सब पॉइंट्स हैं जिनको कि गाइस हम लोग एक एक करके यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले जो आप देख सकते हो यहाँ पर दो पॉइंट्स हैं मेरे सामने। सबसे पहला पॉइंट जो है वो है goal of your campaign, business और campaigns should be very much clear. और सेकंड चीज जो इसी में है वो ये है target metric according to your goal. अब इसका मतलब मैं आपको बताता हूं। देखो, जब कभी भी आप किसी बिजनेस के प्रमोशन की बात करेंगे, जैसे मैं मान के चलता हूं कि एक कोई वेबसाइट है और मैं उसके प्रमोशन की बात कर रहा हूं और मैंने स्ट्रैटेजी कुछ इस तरीके से बनाई कि मुझे इनिशियली उस वेबसाइट के ऊपर ट्रैफिक चाहिए। ये मेरी पहली स्ट्रैटेजी थी। क्यों मैंने ऐसा इसलिए सोचा क्योंकि उस वेबसाइट के ऊपर पिक्सल लगा हुआ है और जब पिक्सल हमारी वेबसाइट के ऊपर लगा होगा तो फर्दर हम उसके बेसिस पर रीमार्केटिंग वगैरह कर सकते हैं। तो स्ट्रैटेजी वाइज मैंने सबसे पहले ये सोचा कि हमारी ये जो वेबसाइट है, हमारे जो क्लाइंट की वेबसाइट है, इसके ऊपर सबसे पहले तो हम लोग ट्रैफिक लेकर जाएंगे, ठीक है। तो एक बात हमें ये समझ में आई कि ट्रैफिक कैंपेन जो है ना वो हमें क्रिएट करना पड़ेगा, एक तो पॉइंट ये हो गया। फिर हमें ये समझ में आया कि देखो भाई ट्रैफिक तो आएगा पर जरूरी नहीं कि सारा का सारा ट्रैफिक कन्वर्ट हो, क्योंकि जो हम ट्रैफिक ला रहे हैं वो कोल्ड ऑडियंस का ट्रैफिक ला रहे हैं। तो ऐसा करते हैं, हमारी जब बातचीत हुई उस वेबसाइट के ओनर से या हमारे क्लाइंट से, तो उन्होंने कहा कि हमें पैरेलली जो है ना लीड्स भी चाहिए। तो हमें समझ में आया कि एक तरफ तो हम लोग क्या करेंगे कि जो हमारा ट्रैफिक वाला कैंपेन है उसको रन करेंगे ताकि ट्रैफिक हमारी वेबसाइट के ऊपर आ सके, और साथ ही साथ पैरेलली हम लोग एक लीड जेन कैंपेन को भी टेस्ट करते हैं, यानी लीड जनरेशन वाले कैंपेन को भी टेस्ट करेंगे Facebook Ads के अंदर। तो अब गाइस यहां पर हमें क्या समझ में आ रहा है कि हमारे ऑब्जेक्टिव के बेसिस पर या हमारे गोल के बेसिस पर या हमारी जो स्ट्रैटेजी है उसके बेसिस पर हमें दो कैंपेन्स क्रिएट करने पड़ेंगे। तो भाई जब कभी भी आप Facebook Ads के सिस्टम के ऊपर जाते हो, नया कैंपेन क्रिएट करने जाते हो, तो वहां पर वो आपको डिफरेंट डिफरेंट कैंपेन ऑब्जेक्टिव्स दिखाता है कि अगर आपको ज्यादा ज्यादा ट्रैफिक चाहिए अपनी वेबसाइट के ऊपर तो आप ट्रैफिक कैंपेन ऑब्जेक्टिव के साथ जा सकते हैं। अगर आपको ज्यादा ज्यादा लीड जनरेशन जो है वो करनी है, लीड जनरेशन अगर आपका ऑब्जेक्टिव है तो आप लीड जेन कैंपेन के साथ जा सकते हैं, अगर आपको कन्वर्जन करना है तो आप कन्वर्जन कैंपेन के साथ जा सकते हैं। तो गाइस हमारी स्ट्रैटेजी में कभी ऐसा नहीं होता है कि केवल एक ही टाइप के कैंपेन्स हम लोग रन करें या पूरी पूरी स्ट्रैटेजी में केवल एक ही कैंपेन हम रन करें। तो गाइस हमें पहले से जो हमारी स्ट्रैटेजी है, जो हमारा गोल है कि हम क्या अचीव करना चाहते हैं, वो हमारा बिल्कुल क्लियर होना चाहिए और उसको अचीव करने के लिए किस किस टाइप के कैंपेन्स मुझे रन करने होंगे वो हमारा क्लियर होना चाहिए स्टार्टिंग में ही। उसके बाद गाइस हर कैंपेन का, हर टाइप ऑफ कैंपेन का अपना एक जो है, अगर हम बात करें उसकी सक्सेस मैट्रिक की, सक्सेस मैट्रिक होती है। अब सक्सेस मैट्रिक का सीधा सा मतलब यह है कि अगर हम लीड जेन कैंपेन रन कर रहे हैं तो वहां पर हम इस चीज को फॉलो करने की कोशिश करेंगे, इस चीज को समझने की, इस चीज का आउटकम निकालने की कोशिश करेंगे कि मेरी लीड्स कितनी जो है वो जनरेट हो रही है, कितनी क्वालिटी लीड्स जनरेट हो रही है। वहीं पर अगर हम लोग मैसेज कैंपेन जो है वो रन कर रहे हैं या हम लोग कन्वर्जन कैंपेन रन कर रहे हैं तो मैसेज कैंपेन में हम लोग इस चीज को फॉलो करने की कोशिश करेंगे कितने जो रिलेवेंट मैसेजेस हैं वो हमारे पास आए, कितने कन्वर्जन हमारे पास आए। उसी तरीके से अगर हम ट्रैफिक कैंपेन जो है वो रन कर रहे हैं तो हम इस चीज़ को इंपॉर्टेंट मैट्रिक मान के चलेंगे कि हमारे जो वेबसाइट विजिट्स हैं वो कितने हो रहे हैं, हमारे जो लैंडिंग पेज व्यूज़ हैं वो कितने हो रहे हैं। तो गाइज ये चीज़ हमें स्टार्टिंग में ही डिसाइड करनी पड़ेगी कि जो हमारा गोल है उसको अचीव करने के लिए हमारी जो स्ट्रैटेजी है उसमें कौन-कौन से और कितने कैंपेन्स जो है वो हमें क्रिएट करने पड़ेंगे और फिर उन कैंपेन्स के अकॉर्डिंग जो हमारी मैट्रिक होंगी वो कौन सी होंगी, right. So this is the first point. ये इंपॉर्टेंट चेकलिस्ट जो आप ध्यान रखें कि आपका गोल बहुत ही ज़्यादा क्लियर होगा। गाइस देखिए, हर गोल के हिसाब से ही तो आपको जो आपके different different types of campaigns बनाने का ऑप्शन आपको दिया हुआ है। अगर एक ही गोल होता हर चीज़ का तो एक ही टाइप ऑफ कैंपेन बनाने का ऑप्शन दिया होता। वो लीड जेन बोलता है कि आप लीड जेन कैंपेन रन कर सकते हो, आप ट्रैफिक कैंपेन रन कर सकते हो, आप कन्वर्जन कैंपेन रन कर सकते हो। क्यों फेसबुक का सिस्टम आपको इतने ऑप्शन दे रहा है? क्यों? क्योंकि उसको पता है कि एक पर्टिकुलर गोल को अचीव करने के लिए कभी-कभी हो सकता है एक या एक से ज्यादा कैंपेन्स रन करने पड़े, एक फनल बनानी पड़े, ठीक है। तो आपको पता होना चाहिए कि आपका ओवरऑल ऑब्जेक्टिव क्या है, आपका ओवरऑल गोल क्या है, एज वेल एज आपको यह भी पता होना चाहिए कि जो हमारा इंडिविजुअल कैंपेन है, जैसे ये वाला कैंपेन मैंने बनाया ट्रैफिक के लिए और उसके बाद मैं पिक्सल से फिर से जो है ना रीमार्केटिंग ऑडियंस बनाऊंगा और फिर उनको मैं कन्वर्जन कैंपेन जो है वो रन करके दिखाऊंगा। तो जो ट्रैफिक वाला कैंपेन है उसके लिए इंपॉर्टेंट मैट्रिक्स क्या है, जो कन्वर्जन कैंपेन है उसके लिए इंपॉर्टेंट मैट्रिक क्या है, ठीक है। तो ये सारी चीजें हमारे पास स्टार्टिंग में ही होनी चाहिए, आपके बेस को, फंडामेंटल्स को बहुत ही ज्यादा स्ट्रांग कर देंगी। वरना लोग क्या करते हैं, लोग जैसे किसी भी वेबसाइट को प्रमोट करना तो सीधे गए Facebook Ads के ऊपर, न्यू कैंपेन पे क्लिक किया, अब सोच रहा है कि लीड जनरेशन करना चाहिए, लीड जनरेशन अच्छा रहेगा या जो हम ट्रैफिक कैंपेन है उसकी तरफ जाएं वो अच्छा रहेगा। तो गाइज लीड जनरेशन भी अच्छा है, ट्रैफिक कैंपेन भी अच्छा है। आप कभी भी ये नहीं क्वेश्चन कर सकते कि लीड जनरेशन कैंपेन अच्छा है या ट्रैफिक जनरेशन कैंपेन अच्छा है या ट्रैफिक कैंपेन अच्छा है। गाइस दोनों ही कैंपेन अच्छे हैं। The point is कि आप क्या चाहते हो, ठीक है। तो कहीं पर भी ये क्वेश्चन नहीं अराइज होना चाहिए कि इन दोनों में से बेहतर टाइप ऑफ कैंपेन कौन सा है। ये एक रॉन्ग क्वेश्चन है, दोनों ही बेहतर टाइप ऑफ कैंपेन है। It always depends on the nature of your business, ठीक है, कि आपके नेचर ऑफ बिजनेस क्या है उसके हिसाब से आप जो है अपने कैंपेन को सेलेक्ट करते हैं। कई बार जैसे अगर हमारा जो टिकट साइज है हमारे प्रोडक्ट का या सर्विस का बहुत हाई है, तो ऐसे में हम लीड जो है वो जनरेट करने की पहले कोशिश करते हैं। जैसे रियल एस्टेट का अगर हम लोग एग्जांपल लें तो रियल एस्टेट में ज़्यादातर हमारी कोशिश ये रहती है कि हम लीड्स को जनरेट करें। तो किस टाइप के कैंपेन ऑब्जेक्टिव्स के ऊपर जाना है और उसकी फनल किस तरीके की होगी, ये इस बात पे भी डिपेंड करता है कि हमारा जो बिजनेस है उसका नेचर क्या है, राइट गाइस। I believe आपको ये पहला पॉइंट समझ में आ गया होगा कि इस पहले पॉइंट का क्या मतलब है। और इसी में दूसरा पार्ट, पार्ट लिखा हुआ है वो आप देख सकते हो यहाँ पर, your campaigns are selected on the basis of your goal. आपका गोल क्या है, जैसे आपको एक बिजनेस को प्रमोट करना, आपने जो है डिसाइड किया पहले मैं ट्रैफिक कैंपेन रन करूंगा, फिर मैं जो है कन्वर्जन कैंपेन रन करूंगा। तो फिर जो हमारा मेन गोल है उस तक पहुंचने के लिए आपने दो कैंपेन्स को डिसाइड किया, right. So your campaigns are basically selected on the basis of your goal. तो जब आप अपने कैंपेन ऑब्जेक्टिव सेलेक्ट करने जाते हो, उससे पहले जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है नोट करने वाला, उससे पहले आपके पास आपका ओवरऑल जो गोल है वो होना चाहिए कि मेरा गोल क्या है, मैं क्या अचीव करना चाहता हूँ, राइट गाइस। I believe ये वाला पॉइंट आपको क्लियर हो गया होगा। सेकंड वाले पॉइंट में बहुत सारे जो है सब पॉइंट्स आ जाते हैं। सबसे पहले spend time in researching about audiences, make sure you have multiple audiences. Guys testing के पॉइंट ऑफ व्यू से भी और जिस तरीके से Facebook Ads का सिस्टम बिहेव करता है इसके पॉइंट ऑफ व्यू से ये काफ़ी ज़रूरी है कि आप स्टार्टिंग से ही ना मल्टीपल जो ऑडियंसेस हैं उनको क्रिएट करना सीख लें। ऐसा मत करें आपके बस आप एक ही टाइप की ऑडियंस आपने बना ली, बस आपकी डिपेंडेंसी उसी के ऊपर है, अगर वो ऑडियंस नहीं चलेगी तो फिर कोई दूसरा ऑप्शन नहीं है। ऐसा बिल्कुल नहीं है गाइस। Facebook Ads के अंदर स्पेशली अगर मैं सेव्ड ऑडियंस की बात करूं तो गाइस इतने सारे ऑप्शंस हैं, इतने सारे पैरामीटर्स के बेसिस पर, इतने सारे डिफरेंट कैरेक्टरिस्टिक्स के बेसिस पर, डेमोग्राफिक्स के बेसिस पर, बिहेवियर के बेसिस पर, इंटरेस्ट के बेसिस पर आप ऑडियंसेस बना सकते हैं कि आप अगर हमसे ये कहें कि नहीं नहीं मैंने तो सभी ऑडियंसेस ट्राई कर ली हैं, अब कुछ बचा ही नहीं है फेसबुक में, तो ऐसा बहुत ही रेयर होगा गाइस। जब भी आप डिग करने की कोशिश करेंगे ना, जब भी आप नए टाइप की ऑडियंसेस ढूंढने की कोशिश करेंगे ना, आपको नए टाइप की ऑडियंसेस मिलेगी, ठीक है। तो आप थोड़ा सा टाइम बिताएं नई नई टाइप की जो ऑडियंसेस हैं उनको रिसर्च करने में, नई नई टाइप की ऑडियंसेस बना के रख लें, ताकि जब आप अपने कैंपेन्स को क्रिएट करने जाएंगे, उसके अंदर डिफरेंट एडसेट्स को क्रिएट करेंगे, उनको टेस्टिंग का जब असली नंबर आएगा, ठीक है, तब आप डिफरेंट डिफरेंट एडसेट्स के अंदर डिफरेंट डिफरेंट ऑडियंसेस को डिफरेंट डिफरेंट क्रिएटिव्स के साथ टेस्ट कर सके। तो इसके लिए जो इकोसिस्टम है वो आपको पहले से ही बिल्ड करके रखना पड़ेगा, या इकोसिस्टम ना कहे तो आप इसको ये बोल सकते हो जो इंपॉर्टेंट रिसोर्सेज हैं उनको तो पहले से ही आइडेंटिफाई करना पड़ेगा आपको, उनको पहले से ही तैयार रखना पड़ेगा। पता चला कि आपने ऑडियंसेस तो बहुत सारी बना दी और सबको जो है ना एक ही टाइप की क्रिएटिव्स दिखा रहे हो। गाइस, हर ऑडियंस जो कि अलग कैरेक्टरिस्टिक्स रखती है, जिसका नेचर अलग है, उसके हिसाब से उसको जो आप ऑडियंस को जो क्रिएटिव दिखाओगे वो भी तो डिफरेंट होगा। जैसे एक बात समझते हैं इसमें, जैसे यहाँ पर दो बंदे खड़े हुए हैं, एक जो है इंजीनियर है और एक जो है यहाँ पर डॉक्टर है, ठीक है। या मान के चलते हैं एक इंजीनियर है यहाँ पर और एक कोई हम मान लेते हैं कि शॉप ओनर है। तो अगर मेरे को बात करनी होगी तो मैं दोनों के सबसे पहले कैरेक्टर्स को ऑब्जर्व करूंगा, दोनों का बिहेवियर ऑब्जर्व करूंगा, उसके बाद मैं उनसे बात करूंगा कि मुझे इंजीनियर साहब से किस तरीके से कम्युनिकेट करना है, क्या बात करनी है मुझे, ठीक है, और जो ये शॉपकीपर है इनसे मुझे किस तरीके से कम्युनिकेट करना है, इनसे मुझे किस तरीके से बात करनी है। तो कहने का मतलब जो मोड ऑफ कम्युनिकेशन है ये इस बात पे बहुत ज्यादा डिपेंड करता है कि आप किससे बात कर रहे हो। तो यहां पर भी जो mode of communication between your brand या बिटवीन your like जो जिसके लिए भी आप एड्स रन कर रहे हो वो, और जो आपकी टारगेट ऑडियंस है उसके बीच का जो मोड ऑफ कम्युनिकेशन है वो क्या है, वो है आपकी एड कॉपी, वो है आपकी क्रिएटिव। तो सभी से एक तरीके से आप बात करोगे ऐसा नहीं है, है ना। तो इस पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट क्या है कि हमारे पास जो भी इंपॉर्टेंट रिसोर्सेज हैं वो आप पहले से ही तैयार करके रखें या उसकी तैयारी में लग जाएं। देखो ये मैं इसलिए बता रहा हूं क्योंकि जो गलतियां मैं आइडेंटिफाई करता हूं बहुत सारे बिगिनर्स के अंदर, वो गलतियां ये होती हैं कि बस गए सीधे, हाँ ठीक है भाई क्लाइंट से अप्रूवल मिल गया है कि कैंपेन रन करना है, बस न्यू कैंपेन पे क्लिक किया, कैंपेन ऑब्जेक्टिव सेलेक्ट किया, जो इमेजेस मिल रही हैं, जो ऑडियंस सेट मिल जा रहा है उनको सब करके बस उन्हें कैंपेन तुरंत का तुरंत फायर कर देना। इसमें टाइम लगता है गाइस, ऑडियंस रिसर्च में भी लगता है, क्रिएटिव को ऑडियंस के साथ इंक्लाइन करने में भी लगता है। आशा करता हूं ये भी पॉइंट आपको क्लियर हो गया होगा। Try to structure your audience according to the ad group for A B testing, जो मैंने अभी बात आपको बताई। Third is create landing pages. Landing pages should be relevant to your marketing goal. अब आपका गोल कुछ और है, क्रिएटिव्स कुछ और कह रहे हैं, एड कॉपी कुछ और कह रही है, टारगेट ऑडियंस कुछ और ही है और लैंडिंग पेज के ऊपर जो कंटेंट है वो कुछ और ही है। मतलब कुछ भी रिलेवेंट नहीं है, कुछ भी रिजल्ट नहीं आने वाला है। मेक श्योर कि जो आपका लैंडिंग पेज हो ना वो इंक्लाइंड हो, वो जो आपका सबसे लास्ट पार्ट होता है ना एड में, वो होता है आपकी एड कॉपी। तो एड कॉपी पे इंटरेक्ट करने के बाद बंदा सबसे पहले आपके लैंडिंग पेज के ऊपर आता है, मतलब एड कॉपी से इंटरेक्ट हुआ, उसके बाद वो सीधे आ जाएगा आपके लैंडिंग पेज के ऊपर। तो आप देखो कि वो जो एड कॉपी से जब लैंडिंग पेज के ऊपर आता है तो जो एड कॉपी का मैसेज है वही लैंडिंग पेज के ऊपर है या नहीं है। जो आपने एड कॉपी में बात करी उसके हिसाब से लैंडिंग पेज पे ऐसे एलिमेंट्स हैं जो उसको इन्फ्लुएंस कर सके, राइट। तो this is another very important thing. Think about the call to action buttons on your landing page. Guys, जब तक हम सामने वाले बंदे को जो हमारे लैंडिंग पेज के ऊपर आया, जब तक हम उसे बताएंगे नहीं कि करना क्या है, वो नहीं करेगा गाइस, वो नहीं करेगा। इस बात को आप समझ लें। आपका लैंडिंग पेज के ऊपर कितनी ही अच्छी कॉपी क्यों ना हो, लेकिन अगर आपका कॉल टू एक्शन वहां नहीं है, प्रॉपर कॉल टू एक्शन नहीं है, कन्वर्जन अपने आप ड्रॉप हो जाएगा। ट्रस्ट मी गाइस, कन्वर्जन अपने आप ड्रॉप हो जाएगा।
मेक श्योर कि आपका जो लैंडिंग पेज है वो एक कॉल टू एक्शन को जो है वो ट्रिगर करता हो या एक कॉल टू एक्शन उसके ऊपर हो, ठीक है। Make sure your creative is relevant to your landing page and targeted audience, ये मैंने आपको बता दिया। Now coming to the third point which is make sure tracking and remarketing related ecosystem is built. अब मैं ये इकोसिस्टम की बात क्यों कर रहा हूं, क्योंकि ये तो बहुत ही आसान से भाषा में समझ में आने वाली बात है कि सर पिक्सल लगाना है, आप पिक्सल की बात कर रहे हो कि पिक्सल को जाकर जो है हम अपने लैंडिंग पेज के ऊपर या अपनी वेबसाइट के ऊपर लगा देंगे, ठीक है, ये एक इंपॉर्टेंट पार्ट है चेकलिस्ट का। बट यहाँ पर शब्द मैंने इकोसिस्टम यूज किया है गाइस। इकोसिस्टम मैंने इसलिए यूज किया है क्योंकि कई बार पिक्सल बहुत सारी चीज़ें बाय डिफॉल्ट नहीं ट्रैक करता, तो आपको बहुत सारे कस्टम इवेंट्स, कस्टम कन्वर्जन्स, ये सारी चीज़ें क्रिएट करनी पड़ती है। अब आप बोलोगे कि सर इनकी ज़रूरत ही क्या है? देखो, जितने ज़्यादा हम इवेंट्स क्रिएट करेंगे, जितनी ज़्यादा चीज़ों पे हम नज़र रखेंगे कि ये चीज़ हुई है या नहीं हुई है, फॉर्म फिल हुआ, हाँ ठीक है, कितना परसेंट स्क्रॉल किया, वीडियो अगर हमारे लैंडिंग पेज के ऊपर लगा हुआ है तो उसको कितने लोगों ने व्यू किया, कितने लोगों ने नहीं व्यू किया, जिन लोगों ने व्यू किया उन लोगों ने कितने परसेंटेज तक उसको व्यू किया, ये सारी चीज़ें क्या है, ये सारे डिफरेंट डिफरेंट इवेंट्स हैं। तो जितने ज़्यादा हम इवेंट्स को ट्रैक कर पाएंगे उतनी ज़्यादा डेटा हमारे पास होगी, जितनी ज़्यादा डेटा हमारे पास होगी उतने टाइप ऑफ ऑडियंसेस हम लोग क्रिएट कर सकते हैं। तो फिर से हमने एक बेहतर सोर्स बना दिया ऑडियंसेस का, राइट। तो इसलिए मैं कह रहा हूं कि ट्रैकिंग और रीमार्केटिंग का एक इकोसिस्टम आपको बिल्ड करना पड़ेगा। यही पॉइंट नंबर 2 और 3 जो है इस पर्टिकुलर मेन पॉइंट के वो एक्सप्लेन करते हैं। जैसे pixel is installed on the website, you have to make sure about that different and correct events are created. बहुत सारे इवेंट्स होने चाहिए as well as correct events होने चाहिए। सही इवेंट्स को आप ट्रैक कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, क्योंकि इवेंट्स ट्रैकिंग में कई बार ना बहुत सारी प्रॉब्लम्स क्रिएट हो जाती है। तो मेक श्योर कि आपकी वेबसाइट के ऊपर जितने भी इवेंट्स हैं वो सही तरीके से फायर हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं, या जितने भी इवेंट्स हैं वो सही तरीके से कॉन्फ़िगर हैं या नहीं है, सारी चीज़ें आप चेक कर सकते हो। And then the fourth point is, which is again a very important thing, कि अब जो ये सारी चीज़ें हैं इनको करने के बाद you just then fire your campaigns and keep evaluating and optimizing campaigns. हमेशा आप देखो कि मुझे थोड़ी सी डेटा कलेक्ट करने के बाद मुझे इन कैंपेन्स को वापस इवैल्यूएट करना है, इवैल्यूएशन के बाद जो भी रिजल्ट्स आएंगे उनके बेसिस पे वापस मुझे कैंपेन्स के अंदर चेंजेस करने हैं, टेस्टिंग वगैरह जिस भी चीज़ की हमें ज़रूरत होगी वो सारी चीज़ें हमें करनी। गाइस जब हम चेकलिस्ट की बात करते हैं ना कि Facebook Ads की चेकलिस्ट, तो गाइस इसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो है ना वो स्ट्रैटेजिक लेवल पर जो हमें चीज़ों को चेक करना होता है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है कि ये जो इकोसिस्टम है या जो ये सिस्टम है ये ठीक तरीके से काम कर रहा है या नहीं कर रहा है, ये सारी चीज़ें हमें ज़्यादा जो है वो इंपॉर्टेंट होती हैं चेक करने के लिए, बशर्ते इस चीज़ को कि आप देखो कि जो है प्लेसमेंट्स आपने सही टारगेट किए हैं या नहीं, वो वो सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट है। बट उससे पहले जो फाउंडेशन है, जो बेसिक एलिमेंट्स है, वो उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि जो बेसिक चीज़ें हैं उसमें कहीं आपने कोई मिस्टेक तो नहीं कर दी, स्ट्रैटेजिक लेवल पर कोई मिस्टेक तो नहीं कर दी। दोस्तों आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, और अगर आप स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो तो इसका स्क्रीनशॉट आप ले सकते हो। मैं चारों ही पॉइंट्स को यहाँ पर ऐसे ओपन कर देता हूं आप लोगों के सामने, आप चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो, आपको आगे हेल्प करेगा। दोस्तों आशा करता हूं वीडियो आपको पसंद आया होगा और जो हमारी प्लेलिस्ट है उससे भी आप बहुत कुछ सीख रहे होंगे। बहुत सारी प्लेलिस्ट इस चैनल के ऊपर अवेलेबल है, बहुत सारी प्लेलिस्ट आगे आने वाले टाइम में आने वाली हैं। तो अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले तो आपको यही काम करना है कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन की बेल को भी दबा दें, जिससे कि जो नए वीडियोज़ हम अपलोड करते हैं उनके नोटिफिकेशन आप तक पहुँचते रहे और बहुत कुछ वैल्यूएबल कॉन्टेंट फ्यूचर में आने वाला है। इस पर्टिकुलर वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye.